जब अच्छा मा के पेट में होता है, तो बच्चे को जो nutrition मिलता है, Millsはい habitual code के थूर उसको जाती है पर जब बच्चा बाहर आजाता है तो उसके जो nutrition का जो source होता है वो होता है breastfeeding और breastfeeding बच्चे के सिफ nutrition देनी का काम नहीं करता है मा और बच्चे के बीच में strong bond create करता है stop breastfeeding करते हैं, तरीके फॉलो करते हैं, तो वो चीजे जो है ना, माँ और बच्चे दोनों को बहुत जादा affect करती है, बच्चे और माँ दोनों उस pain से गुजरते हैं, तो आज के इस वीडियो में में बहुत आसान तरीक है और breastfeeding को कैसे stop करें, उससे relative वो सारी ही चीजों के बारे में हम बात करेंगे, जो कि अगर आप breastfeeding को stop करने वाले हो, या सोच रहे हो, तो आपको बहुत जादा help करेगी, तो वीडियो को last तक जरूर देखिएगा, क्योंकि यह बहुत जादा informative होने वाला है, और अगर आप मेरे चानल पर नए हो, तो make sure करो कि आपने मेरे चानल को सब्सक्राइब कर दिया, बेल आइकन को प्रेस कर दिया है, और last में वीडियो अच्छी लगे, इंफरमेटिव लगे, तो वीडियो को like करना और share करना बिलकुल भी ना भूले, ब्रेस्ट फीडिंग को कैसे stop करें, उसके बारे में बात करने से पहले हम बात कर लेते हैं कि उससे पहले हमें कौन-कौन सी तैयारिया करनी जरूरी है, अगर ब्रेस्ट फीडिंग स्टॉप करना है, आपने सोचा हुआ है कि इस टाइम पे आपको बच्चे का ब्रेस्ट फ तो जरूरी है कि आप कोई alternate option सोच की रख लो formula milk रख लो जो की और उसकी आदत भी बच्चे को लगा दो ऐसा नहीं होना चाहिए कि आपने breastfeeding को stop करने का सोच लिया है आप सुरू हो breastfeeding करने के process में हो और बच्चे को अपने अचानक से formula milk दे दिया है और बच्चे ने जो है उस को जरूरी है दूद जरूरी है बच्चे को सेकंड है कि आपको जो है ना mentally prepared होना पड़ेगा इस process के लिए क्योंकि यह जो process है ना you know mother to mother different होता है कुछ mothers का होता है कि बहुत easy हो जाता है बच्चे खुदी से छोड़ देते हैं breastfeed करना तो वो easy चाह जाता है बट कुछ mothers के लि इसके लिए भी आप ठीक है उस तरीके से आपने प्लान किया बट अगर चीजे थोड़ी सी हाट जा रही है तो उसके लिए भी आप प्रपेर हो you know mentally up strong हो कि नहीं यह कुछ समय का time है आप इस समय में आपको थोड़ी सी थकान भी हो सकती है आप तोड़ी irritated way feel कर सकते हो बच् अपने पार्टनर की help ले सकते हो या फिए घर में किसी family members की help ले सकते हो जो कि बच्चे से attach है connected है उससे होगा क्या कि आपको यह जो ब्रस फीटिंग स्टॉप करोगे उसमें आपको थोड़ा सा रिलाक्समेंट मिलेगा आप उनको बोल सकते हो कि आप यह जो फीड है आप बच्चे को करा दो तो थोड़ा सा आपको भी रिलाक्स होगा और बच्चे जो है न यह डिस्ट्राक्शन भी करेगा कि उनका दिमाग माइंड आफ होगा यह चीजे खानी है या फिर यह फीड हमें इनसे लेनी है तो यह भी बहुत जादा हेल्प करेगा कि आप किसी को help ल बच्चे को परेशान कर सकता है तो उसके बारे में आप जरूर बात कर लें अगर वो कोई सजेशन देते हैं या फिर कोई प्रस्क्राइब करते हैं कोई चीजे कुछ मेडिकेशन तो आप उसको भी follow-up कर सकते हो तो यह वो सारी चीजे हो गई जो कि आपको breastfeeding स्टॉप करन तो exclusive WHO का recommendation है, pediatricians के बात महने या फिर nutritionist के बात माने तो हमें 6 मन तक exclusive breastfeed पे बच्चे को रखना होता है क्योंकि मा का दूद्ध अम्रित का काम करता है बच्चे के brain development, immune development, physical development यह उन्हों सारी ही चीजों के लिए बच्चे को जो 6 मन तक हमें breastfeed पे ही रखना चाहिए up to 2 years तक हम continue कर सकते हैं, अगर आप healthy हो, आपको किसी तरह के कोई problem नहीं है, आप करा सकते हो 2 years तक breastfeed, इससे ज़्यादा अच्छा कुछ नहीं हो सकता है, आपके लिए भी और बच्चे के लिए भी, बच्चे को तो वो सारी चीज़ें मिलेंगी ही, प्लस आपको भी health issues नही ब्रेस्ट फीड कर सकते हो, यह बिल्कुल healthy है और सही है, नेक्स हम बात करते हैं कि रीजन क्या क्या हो सकते हैं, ब्रेस्ट फीडिंग को stop करने का, पहला जो रीजन यह हो सकता है कि आप एक working mother हो, आप फिर से वापस आप अपना work join करने वाले हो, बच्चे को छोड़कर तो उस case में आप ब्रेस्ट फीडिंग को stop करने का सो सकते हो, या फिर बच्चे की age हो गई है, like two and a half पे हम बच्चे को जो है प्ले स्कूल में, किंडर गार्टन से भेजने लगते हैं, तो हम उस वक्त हम ब्रेस्ट फीडिंग को stop करने का सो सकते हैं, नेक्स है कि अगर आप किस तरीकी का मेडिकेशन ले रहे हो, किस तरीकी की दवाईया ले रहे हो, जो कि बच्चे को आपके ब्रेस्ट फीड के द्वारा बच्चे के बॉड़ी में जाएगा, जो कि एफेक्ट करेगा, तो उस टाइम पे भी आप इये सो सकते हो कि आपको ब्रेस्ट फीडिंग को stop करन नेक्स्ट है कि आपकी body ready नहीं है आप irritated feel कर रहे हो आप you know satisfied नहीं हो रहे हो कि आपको breastfeed करना है तो उस case में भी आप breastfeeding stop करने का सो सकते हो next है कि बच्चे का hunger है वो satisfy नहीं हो रहा है बच्चे का nutrition नहीं मिल रहा है क्योंकि आपका nutrition गलत ही या फिर कुछ भी वज़ा है बच्चे satisfy नहीं हो रहा है breastfeed से उस दोरान भी आप breastfeeding stop करने का process जो है चालू कर सकते हो तो यह वो सारी वज़े हो सकती है breastfeeding को stop करने का कि breastfeeding को stop करने का consequences क्या हो सकता है mother पे भी और बच्चे पे भी तो पहले जो चीज है मैं बतादू कि breastfeeding जो है स्टॉप करने का experience है mother to mother different होता है कुछ मदर्स का होता है कि बहुत स्मूथ हो गया बच्चे ने खुद से breastfeed स्टॉप कर दिया तो that was very good you know that was like miracle कि बच्चे ने खुद से breastfeed स्टॉप कर दिया तो mother भी happy बच्चा भी happy क्योंकि बच्चे को खुदी इंटरस्ट नहीं है बट कुस केसे में क्या होता है कि बहुत painful हो जाता है mother's के लिए भी बच्चे के लिए भी बच्चा क्राई करता है आप mentally physically बहुत परिशान हो जाते हो बहुत तरह की issues हो जाते है आपको breast ingourgement की problem हो जाती है you know mastides की problem हो जाती है clock duct की problem हो जाती है तो यह सारे issues के भी हो सकते है health risk हो सकता है कितनी problem होती है breast ingourgement अगर हो गया है तो breast heavy feel हो रहा है आप जब breast feeding स्टॉप कर दियो अचानक से तो आपके ब्रेस्ट हो बहुत जादा heavy feel करेगा तो भरा भरा सा क्योंकि बच्चे को आदत है breast feed करने का बच्चे ने अचानक से छोड़ दिया है breast feed करना you know आप जैसे कि अगर तो ठीक वैसे ही अगर आप ब्रेस्ट फीट कर रहे हो continue कर रहे हो और अचानक से आप ब्रेस्ट फीट नहीं कर रहे हो तो आपको यह सारी प्रॉप्लम्स हो सकते है breast happiness feel हो सकता है breast में दर्ध हो सकता है तो जरूरी है कि आप कुछ चीजे करो जिससे कि आपको इन सारी चीज जो बच्चा जो breast feed करने के यादा थे तो milk तो वो बन ही रहा है न वो थोड़े स्टॉप हो गया है अब milk जो stop होने का जब breast feeding अप स्टॉप करते हो उसको milk को सुखने में आप से 10 दिन तक 12 दिन तक समय लगता है तो तब तक आपको जो हलके हलके हाथों से breast को breast करके milk को बहा होगा कि clock duct हो जाते हैं थोड़ा सा hearts or feel होता है breast infections हो जाते हैं तो उससे भी थोड़ा सा आपको relaxement होगा थोड़ा comfort आपको लगेगा और थर्ड है कि आप जो है कोई pills विगरा ले सकते हो जैसे कि होता है अगर आप अपने doctor से बात करोगे तो वो कुछ pills विगरा आपको देते हैं तो वो थोड़ा सा आपको help कर सकता है तो यह वो सारी चीजे जो consequences होने थे अब उससे कैसे हो सकते हो यह वो सारी चीजे हो गई बात करना है ठीक है थिट कौन-कौन से होते हैं जिससे की हम breastfeeding को रोकने की courses करते हैं तो पहला होता है baby late winning होता है तो baby late winning में क्या होता है कि बच्चा जो है ना खुदी वो चीजे बताता है कि आप उसको breastfeed में कोई interest नहीं है बच्चा वो है ना breastfeed करना ही नहीं चाहता है तो वो उस तरीका का signals आपको खुदी देगा तो आपको जो है ना वो चीजे समझनी पड़ेंगी कि आपका बच्चे का आपको खुदी लगे मदे लड़ बिइनग में क्या होता है कि आपको सारी चीजे करते हो जिसे की बच्चे को आप प्रेस्फीडिंग स्टॉप करा सको उसमें बहुत सारे टिप्स एंड ठृक्स आप फॉलो करते हो और थर्ड है कि फोर्स्ट वीनिग ए फॉर्स्ट वीनिंग में आप एक्तम प कर लेते हो, तो नहीं करा तो यह बहुत ही हार्ड method हो जात है आपके लिए और बच्चे के लिए कृदिकी बहुत रोने वाला है breastfeed अगए चानक से बच्ची ने छोड़ दिया तो बच्चा रोने वाला है बोहुत जादा रोने वाला है और आपको भी बहुत जादा फ्रेस्टिटिंग लगेगा घर यहतु होगे में जो हम सुछी हो चैसे बना बच्छाः सकता है। वह अगल करतें ने हैं, परकव्रेस्टिंग प savings upon almost 3,5 максим rebellious Galos जिसमें हम स्लोली स्लोली सारे चीज़े जा रहे हैं तो वो चीज़े प्रॉट्रम नहीं करती हैं दोनों का माइंड सेट उसी हिसाब से चलता है बट अचानक से कोई intervene हो जाना अचानक से कोई interference होना उस चीज में तो third disturbing होता है राइट जैसे कि मैंने बोला फर्स जो tips की अगर हम बात करें तो आप जो है न वन येर का जब बेबी है तब ही सी आप कोई formula milk हो गया उस पर आप switch जरूर करो या फिर आप cow milk भी दे सकते हो, बहुत सारे parents देते हैं, एक साल के बच्चे को cow milk भी देते हैं, तो आप cow milk दे रहे हो, या फिर आप formula milk दे रहे हो, दोनों की आदत बच्चे को एक साल पहले से ही डाल के रखो, होता क्या है कि अचानक से अगर ये process अब start करने वाले हो, अचान आदत डाल के रखो, या फिर आप cow milk जो भी देने वाले हो, आप उसकी आदत पहले से बना के रखो, वैसे cow milk जो होता है, वो बच्चे के लिए easy digestible नहीं होता है, उसके जो compounds होते हैं, nutritional compounds होते हो बहुत हार्ड होते हैं, तो ज़रूरी है कि हम formula milk दे बच्चों को तो वो ज़ उनकी understanding बढ़ जाती है, वो चीजों को समझने लगते हैं, वो अपने comfort zone में जाने लगते हैं, तो ज़रूरी है कि हम bottle को replace करके sipi cups में, sipi cups दे, जिसको की दोनों side handle होता है, बच्चे उसको खुद से पी सके, खुद से अपने आपको self-feed कर सके, तो इसे क्या हुआ कि कि आदत जो है बहुत गंदी वाली बच्चे को लग जाती है, उससे भी बहुत जादा रिलाक्समेंट होगा, जरूरी है कि आप बटल को change करके आप sipi cup बच्चे को दो, जैसे इसे बच्चा बड़ा हो रहा है, उस हिजाब से आप bottle से sipi cup पे switch करो, प्योरिंग food, कहने का मत प्योरी बना कर देते हैं, उतना ही बच्चों के लिए easy digestible होता है, प्लस बच्चे को उसको swallow करने में भी easy होता है, जरूरी है कि आप बच्चे को जो भी food दे रहे हो, वो प्योरी फॉर्म में ही दो, जितना जादा हो सकी, ताकि वो smooth है, बच्चे ने easy जे खा लिया, उसको टमी में जाके easy digest हो गया, और उसको वो nourishment भी मिल गया, next tip है कि आप जो भी food बच्चे को दे रहे हो, या पी प्योरी फॉर्म में दे रहे हो, तो उसमें आप ये कोसिस करो, कोसिस क्या, आपको करना ही है, आप breast feeding स्टॉप करने वाले हो, तो जरूरी है कि आप ये सारी चीज करके बच्चे को दो, ताकि ऐसा होगा कि उसको जो टेस्ट है ना, ब्रेस्ट मिल का उसको फैमिलियर लगेगा, कि ये फूट जो खार है ना, just like ममा के उस तरीके से है, ब्रेस्ट फीट जो बच्चा करता है, बिल्कुल वैसा है, उसको अलग चेंज नहीं लगेगा, तो य अलग एक स्टीप है कि जब भी आप बच्चा आपसे ब्रेस्ट फीट करने की आए, उस वक्त आप ये कोसिस करो कि आपको जो है बच्चे को फूट ही देना है, आपकी 100% कोसिस यह होनी चाहिए कि आप उस वक्त बच्चे को फूट दोगे, आप बिल्कुल भी ब्रेस्ट नहीं कराओगे उसको तो ब्रेस फिट के अलावा जो फूड है वो बहुत जाधा इंट्रेस्टिंग है उसको खाना ज्यादा चाहेगा गर ब्रेसफिट को रिपलेस करके आफ फूड बच्चे को दो जितना टाइम हो जाए उसको कोई स्नैक दे दिया या फीर एसा फूड जो बच्चे को खाना बहुत पसंद है तो उस वक्त आप उसको जरूर दो नेक्स्ट टिप है युनो सिक्स मन्त के बाद हम बच्चे को जो सॉलिट फुट हम देरी लगते हैं तो उसमें जो है अब आपको जो है नो धीरे धीरे वैरियेशन लाते रहना है लाइक डिफरेंट डिफरेंट फुट आपको आड करते रहना है उससे होता है क्या कि बच्चे जो है डिफरेंट डिफरेंट फुट जो टेस्ट तो करते हैं उनको डिफरेंट निट्रेंट जो मिलते ही है प्लस उनका इंटरस्ट जो है न फुट के प्रती जादा हो जाता है breast milk को कम हो जाता है वो breast milk को बाद में रखते हैं पहले food taste करने में ज़्यादा interest दिखाते हैं तो जरूरी है कि आप जितना ज़्यादे आप fishes दो, बच्चे को eggs दो scramble eggs दो, जितना ज़्यादा हो से कि आप different variations लाके बच्चे को food दो जितना variation आप रखोगे बच्चा उतना ही उसको engagement होगा बच्चा उतना ही ज़्यादा उसको उसको उस food को taste करने में उसको खाने में busy रहेगा next है आप अपने feeding routine को change करो feeding routine को change करने का कहने का मतलब है कि जैसे कि आगर आप दिन में 3 feed दे रहे हो बच्चे को तो उसको skip करते चेंज कर रहे हो तो आप ऐसे कर सकते हैं तो दिन में अगर आप तीन बार बच्चा फीड ले रहा है एक टाइम आप उस वक्त बच्चे को divert कर दो उस वक्त आप फूट दे दो या फिर किसे में चीज में इंगेज कर दो उसको प्ले करो चुछ भी करो तो उस वक्त आप फीड जो है दीरे दीरे उसको change करने लगो तो उसको skip करने लगो तो दीरे एक skip हो गया फिर आप next वाला skip करने लगो तो ऐसे ऐसे अगर आप фीडिंग रूटेन को अगर आप धीरे दीरे अगर चेंज करते हो ये आपको बहुँ जादा help करेगा breastfeeding को stop करने में next tip है कि जीतना ज्यादा हो सके आप बच्चे के साथ engage रहो उसको divert करो कैसे भी करो आप book reading करो singing करो dancing करो you know faces बनाओ आप कुछ भी करो उसके body parts के बारे में बात करो या moon sun stars कुछ भी बात करो बस करो उसे उसको divert करो उसका होगा क्या कि बच्चे का जो ध्यान है breastfeed से हटके आपके साथ खेलने में जाएगा आपके साथ time spent करने में जाएगा और बच्चा जो है ना भूली जाएगा कि वो किसलिए आया था वो मेरा जो breastfeeding experience था वो थोड़ा different है क क्योंकि मैं second time pregnant हो गई थी तो यही जो tip है मेरे बहुत काम आया था और मेरे बच्चे ने खुदी you know I'm so blessed में कह सकते हो कि मेरे बच्चे ने खुदी brushfeed स्टॉप कर दिया था क्योंकि मैं second time pregnant हो गई थी जो भी हो उसको taste अच्छा नहीं लग रहा हो या फिर उसको nutrition उसका इं कर दिया था breastfeeding उसने खुदी छोड़ दिया था और फिर ज्यादा सजाता मैं यह कोसित अगर मालो कर कभी वह ब्रेस्ट्वीट के लिए आता भी था तो मैं यह वला टिप जरू फॉलो करती थी उसको इंगेज करती थी you know मेरा कोसिस होता था कि उसको जो है डाइवर्ट कर उससे वक्त में उसको मून स्टार्स के बारे में बात करती थी you know rams करती थी और उसके बॉड़ी पार्च को उस तरीके से करना फिर उससे रहाना तो बच्चा जो है मेरा खुद बhखुदी सो जाता था और वह स्किप कर जाता था उसमें इंगेज हो जाता था वह या फिर खीप करने लगता था यह चला जाता था तो यह जो टेपया आप यह जो पूस के लिए अगर इसंग करते हो तो आपको जो जुब है प्राइड पिर भीस अपने रहर से ब्रॉच फ्टिन like button and definitely subscribe to my channel thanks for watching